नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel RK vacancies में आपका स्वागत है। RK vacancies में हम बहुत सारी वैकेंसीज़ आपके लिए लेकर आते हैं, सरकारी वैकेंसीज़ आपके लिए लेकर आते हैं। कुछ ही दिन पहले रेलवे आरपीएफ ने 2024 की भर्ती निकाली थी, कांस्टेबल और एसआई की भर्ती निकाली थी। उसका हम वैकेंसी का नोटिफिकेशन, जब वैकेंसी का नोटिफिकेशन आया था तुरंत उसकी वीडियो आपके लिए लेकर आए थे। तो अब उनके एग्ज़ाम होने वाले हैं, कांस्टेबल एसआई के एग्ज़ाम होने वाले हैं। कब एग्ज़ाम होने वाले हैं, क्या क्यों हम बता रहे हैं कि एग्ज़ाम होने वाले हैं, क्योंकि उसका टेंडर निकल चुका है। आरबीआई सभी एग्ज़ाम का टेंडर आउट, यानी कि एग्ज़ाम होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। अभी आपका पता है आपको जून में, फर्स्ट वीक ऑफ जून में लोकसभा का इलेक्शन आ जाए, इलेक्शन का रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद जो भी एग्ज़ाम है वो कंडक्ट होने स्टार्ट हो जाएंगे। कब होगा एग्ज़ाम, एक्सपेक्टेड डेट क्या होगी, सारी चीज़ें बताएंगे। ए एल पी का पहले होगा, फिर टेक्नीशियन का, फिर आर पी एफ एग्ज़ाम का। हम बात करेंगे सिर्फ आर पी एफ एग्ज़ाम की, कांस्टेबल और एस आई की एग्ज़ाम की बात करेंगे। तो चलते हैं नोटिफिकेशन पे। नोटिफिकेशन का आपको मैं बता देता हूँ, ये नोटिफिकेशन जो टेंडर है उसका नोटिफिकेशन आ चुका है। ये टेंडर है रेलवे रिक्रूटमेंट का। देखिए एक मिनट में इसको लो कर लेता हूँ। ओके, देखिए रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड मुंबई का ये टेंडर है। Division railway composite Mumbai, Mumbai central Mumbai. Date है ये चौबीस तारीख का, चौबीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस, चौबीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस का ये टेंडर है। Minutes of the pre bid conference response of RBI Mumbai of the queries raised by therein. तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि टेंडर जारी किया गया आरबीआई द्वारा और बोला कि कौन-कौन लोग कंडक्ट करवाना चाहते हैं, ये हमारे एग्ज़ाम को कौन-कौन सी एजेंसी कंडक्ट करवाना चाहती है। तो अब यहाँ पर नंबर नाम आ रहा है, ई, ई टेंडर का नेम आप देख सकते हो, यहाँ पे डेट देख सकते हो, आरआरबी मुंबई ऑफिशियल से ये चीज़ हुई है। अब कौन-कौन सी यहाँ पर जो एजेंसी हैं उन्होंने बिडिंग लगाई है, कौन-कौन सी चीज़ें हैं देखते हैं एक बार। एक बार ये देखिए नेम ऑफ द वर्क क्या है। नेम ऑफ द वर्क है engaging exam conducting agency of conduct computer based test and all other related, मतलब कि ऐसी एजेंसी जो सीबीटी करवाती है उनको ये टेंडर जारी हुआ है। Like processing result और panel ETC, RBI recruitment board in the connection with the recruitment of various post of seventh CPC pay matrix of various central employed notification CEN।
तो यहाँ पर तीन कंपनीज निकल कर आई हैं जिन्होंने बीडिंग लगाई है। देखिए टीसीएस है पहला और दूसरे नंबर पर equity career technology private limited और लास्ट में है N S E I T. N S E I T तो आप जानते हो बहुत सारे एग्ज़ाम्स करवाती हैं। अब यहाँ पर बीडिंग मानी जा रही है, जो बीडिंग है वो नाइन्टी परसेंट यहाँ पर बीडिंग जो है वो टीसीएस को मिलने के चांसेस हैं। बहुत सारे एग्ज़ाम टीसीएस ने करवा दिए हैं। एनएसआईटी ने भी यहाँ पर इसको मिल सकता है, लेकिन जो equity career technology private limited है उनको बहुत ही कम चांस है ये बीडिंग मिले। तो टीसीएस का ज़्यादा है चांस यहाँ पर बीडिंग मिलने का। तो अब अब एग्ज़ाम कब होगा ये इस पे बात कर लेते हैं। देखिए पहले ए A T A L T का एग्ज़ाम होने वाला है। ए एल टी का होने के बाद आपका टेक्नीशियन का एग्ज़ाम होगा और उसके बाद आपका ये कांस्टेबल और एसआई का एग्ज़ाम होगा। अब कांस्टेबल कांस्टेबल और एसआई का एग्ज़ाम कब हो सकता है? कांस्टेबल और एसआई का एग्ज़ाम कब होने वाला है? कांस्टेबल और एसआई का एग्ज़ाम अगस्त अगस्त और सितंबर में हो सकता है। तो आपके पास कौन कौन से है? देखो मई बचा है अभी, जून बचा है, जुलाई बचा है, तीन महीने बचे हैं। तीन महीने के बाद अगस्त का भी कुछ महीना आए, कुछ दिन आएंगे आपके, पंद्रह दिन अगस्त, मतलब ये साढ़े तीन, थ्री एंड हाफ मंथ्स आपके पास बचे हैं। लगभग हंड्रेड डेज़ आपके पास बचे हुए हैं। आप इन हंड्रेड डेज़ में बहुत अच्छी तैयारी कर लीजिए, अभी से स्टार्ट कर दीजिए और फिर ये हंड्रेड डेज़ में आप नौकरी लग सकते हो। ठीक है, इतना हार्ड पेपर नहीं आता है इन लोगों का, एसआई का भी इतना खास नहीं आता है। कांस्टेबल तो आप ज़रूर पाइएगा क्योंकि ग्रुप डी से अच्छी नौकरी है ये। ठीक है, अब मेरे हिसाब से आपको ये हंड्रेड डेज़ के अच्छी तरीके से यूटिलाइज़ करने चाहिए। और अब जब भी, भी कोई भी बीडिंग वगैरह कुछ भी नोटिफिकेशन आता है, कुछ भी इंफॉर्मेशन आती है, मैं तुरंत आपको वीडियो बनाकर भेज दूंगा। और अब अगर आप ये नोटिफिकेशन का वीडियो नोटिफिकेशन चाहते हो, ये नोटिफिकेशन आप चाहते हो तो मैं Telegram group का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप वहां से ये जो नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड कर सकते हो टेंडर का। तो thank you for watching this video. Channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बहुत अच्छा लगता है हमें आप लोगों के ये मदद करने का, क्योंकि मैं एक गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ, मैं भी चाहता हूँ कि आप लोग भी एक सरकारी जॉब प्राप्त करो। तो thank you for watching this video, thank you.